ओके, तो वेलकम टू आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। हाँ मालूम है मैंने एक चीज़ प्रोडक्ट परचेज़ किया है जो कि आगे के वीडियोस में मेरे को काम आएगा। वायरलेस realme wireless earbuds जो कि नेक बैंड है रियलमी वालों का, जो कि एक तीन हज़ार का आता है, जो कि एक तीन हज़ार के आसपास चार हज़ार समथिंग उसकी प्राइस है अभी। और एक आता है एक हज़ार सात सौ निन्यानवे का, जो कि मेरे को तीन सौ रुपये ऑफ करके एक हज़ार चार सौ निन्यानवे का पड़ा है। तो वो मैंने परचेस किया और उसको मैंने ऑर्डर किया। तो ऑर्डर करने के बाद में कुछ ये ऐसा दिखता है, इसका बॉक्स है, खड्डा ओपन कर लिया है, खड्डे से बाहर मेन आइटम निकल गया है। मेन आइटम को देखेंगे हम लोग अभी। इसके बाकी जो डिटेल्स है, जिसके जो बारकोड होता है, स्टिकर जो लगे होते हैं, वो मैं थोड़ा वेरीफाइड कर रहा हूँ कि असली है कि नकली है। तो ये पैकेट जो है वो असली है और मैं अपना वॉइस अलग से ऐड कर रहा हूँ, इस वीडियो के साथ में नहीं है, तो मैं अलग से एडिट करते समय स्पीक कर रहा हूँ, तो इसलिए आपको ये अलग दिखेगा। तो यहाँ पर इस डब्बे का नीचे वाली पैकिंग और ऊपर वाली पैकिंग दोनों तरफ से मैंने चेक किया, तो यहाँ पर मैं बार कोड लगा हुआ है और पैकिंग जो है वो एकदम सील है, किसी ने फाड़ के देखा हुआ नहीं है। तो इसको मैं कटर से कट कर रहा हूँ, सस्ता सा कटर है, दस रुपये का मार्केट से मैंने लिया था, तो वो अभी मैंने टेबल के ऊपर रखा है। एंड ये जो रिकॉर्डिंग है, ये रिकॉर्डिंग मेरे पुराने फ़ोन से है जिसका कैमरा फाइव मेगापिक्सल का है, इसलिए थोड़ा सा वीडियो जो है वो ऐसा दिख रहा है। तो पहले जिसमें मैं Marvel future fight खेलता था उस वाले मोबाइल की बात कर रहा हूँ, तो नए वाले मोबाइल से कुछ नहीं किया मैंने, खाली ब्लूटूथ कनेक्ट किया, तो उसका वीडियो मैंने कट कर दिया, वो इसमें नहीं है। तो हमने मेन चीज़ निकाली है डब्बे से बाहर। तो डब्बे में है ईयरफोन वायरलेस वाला, जिसको हम लोग ईयरबड्स बोलते हैं, रियलमी का नेक बैंड। तो ये मैंने ख़रीद लिया है अपने ज़रूरी इंपॉर्टेंट काम के लिए। तो मेन चीज़ हम लोग नेक बैंड अभी इससे मैं निकालूंगा। तो निकालते समय मेरे को इसकी पैकिंग बहुत ज़बरदस्त लगी, पूरा एकदम फिट टू फिट था, अंदर तक उसके बहुत ज़बरदस्त तरीके से उसको फिट किया गया था। मेरे को निकालने के लिए ज़्यादा ताकत लगानी पड़ी, तो धीरे धीरे करके मैंने उसके पकड़ के कस के पकड़ के निकाला है। और इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छी है और स्ट्रॉन्ग है, और इसके जो वायर है काफ़ी अच्छे क्वालिटी के है। और हाँ, मैं इस तरह का प्रमोशन कर रहा हूँ, इसके पहले भी मैंने डाला था शायद, लेकिन डिलीट कर दिया। तो ये निकाल लिया मैंने नेक बैंड बाहर। अब इस डब्बे के अंदर एक और चीज़ है जो मैं भूल गया, तो अभी मैं खोलता हूँ नीचे वाला सेक्शन, और उसके अंदर मिलेगा मेरे को। और मैंने डब्बा खोला, खुल जा सिम सिम खुल जा। तो यहाँ पर मैं मेरे को मिला है उसके अंदर से, या मैंने टेबल पे ओता खाली किया, तो टेबल के अंदर मिला है यूज़र मैनुअल गाइड और ईयर टिप्स और माइक्रो यूएसबी डाटा केबल। तो उस डब्बे के अंदर से निकाला, और वे डब्बे को थोड़ा हम लोग साइड कर देते हैं। तो डब्बा गया साइड में, जा रे बाबा।
अच्छा, सिस्टमेटिक तरीके से बंद करके रखने की मेरी आदत है, ओह ये बात मैं भूल गया। तो मैंने डब्बा रखा साइड में। अब टेबल के ऊपर में जो मेन वर्क है वो देखते हैं अभी। तो ये है यूज़र मैनुअल गाइड, सबसे पहले वो पढ़ लो, बाद में कैसे यूज़ करना है, कौन सी बटन दबानी है, कैसे वो चालू होगा, कैसे बंद होगा, उसमें कौन कौन से फंक्शन दिए हुए हैं और क्या क्या सेफ्टी फीचर दिए हुए हैं, वो सब पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत से लोग क्या करते हैं, पढ़ते नहीं है और प्रोडक्ट रिव्यू देना शुरू कर देते हैं। तो ऐसा ना करें, थोड़ा सा देख ले कि कब कितनी, कितना वॉल्यूम सेट करने से कितने देर ये चलेगा, कितना बैकअप, बैटरी बैकअप कितना है, कितने घंटों तक ये चलेगा, स्टैंड बाय वगैरह वगैरह सारी डिटेल्स उसके अंदर दी थी। तो मैंने पढ़ा और उसके बाद में फिर मैंने एक एक चीज़ अच्छे से कैमरा में दिखाने की कोशिश किया, लेकिन ना मेरा कैमरा फाइव मेगा पिक्सल का होने की वजह से सब कुछ ब्लर हो गया। कोई बात नहीं, चलता है, गरीब आदमी क्या कर सकता है। और बीच में कुछ धागे आ गए थे, उसको साइड में किया एंड uh, ये सब चीज़ें मैंने पढ़ ली। उसके बाद में आगे पीछे दोनों तरफ लिखे थे, चलो साइड करो इसको। और ये रहे ईयर टिप्स, जिसके अंदर स्मॉल साइज़ और एकदम बहुत बड़े लार्ज साइज़ के दिए हुए हैं और मीडियम साइज़ के उस नेक बैंड में लगे हुए हैं। और ये रहा माइक्रो यूएसबी 2.0 का छोटा सा डाटा केबल चार्जिंग के लिए, जो नेट बैक को नेट इसको चार्ज करने में मदद करेगा, सीधी सिंपल सी बात। और कटर साइड में कर देते हैं, कटर बार बार अच्छा नहीं लगता। और ये है नेक बैंड, इसको मैंने तोड़ मरोड़ के देखा, काफ़ी अच्छा स्मूथ है, नरम है, लचीला है और अच्छा है, अच्छे क्वालिटी का है। और इसके जो ये मैग्नेटिक चीज़ें हैं उसके साथ मैंने दो मिनट कुछ बंद चालू बंद चालू किया, ये जैसे कि मैंने अभी स्क्रीन पे करूँगा, बंद चालू बंद चालू बंद चालू, तो इसके वजह से ज़्यादा ना करें वरना ये, ये जो नेक बैंड है वो ख़राब हो सकता है। तो कृपया करके ज़्यादा बंद चालू बंद चालू ना करें, एक बार चालू किया तो अच्छे से प्रॉपरली पहने, उसके बाद में बंद करके इसको रखें इज्जतदारी के साथ। तो ये है कुछ नेक बैंड इस तरीके का एंड uh, इसको चार्जिंग पोर्ट दिया हुआ है, वो प्लस माइनस की बटन दी हुई है। तो काफ़ी टाइम से मैं सोच रहा था कि ये चीज़ मैं परचेस करूँगा, तो काफ़ी टाइम से मैं लॉकडाउन के टाइम से सोच रहा था लूँगा लूँगा लूँगा, लेकिन डेट निकलती जा रही थी, तो फिर फाइनली अभी मैंने इसको परचेस किया है और अभी इसका यूज़ कर रहा हूँ मैं। और अभी जो आवाज़ आपको आ रही है वो इसी नेक बैंड से आ रही है, Realme earbuds। तो ये पड़ा मेरे को एक हज़ार सात सौ निन्यानवे का, सॉरी तीन सौ रुपये कट ऑफ, तो एक हज़ार चार सौ निन्यानवे का पड़ा। तो अच्छा है, यूज़ ठीक है, प्रॉपरली काम कर रहा है। गेमिंग सेक्शन में थोड़ा सा एक सेकंड का देरी से सुनाई देता, लेकिन ठीक है, बाकी जगह सब इस ओके। अगर तुमको भी परचेस करना है तो जाके अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट पे से जाके सर्च करके रियल वाला परचेस करना, फेक वाला नहीं। फेक वाले ज़्यादातर सस्ते होते हैं और बेकार होते हैं, इसलिए फेक वाले कभी भी परचेस मत करना, रियल वाले परचेस करना।